कहते हैं अधजल गगरी छलकत जाए। अब यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने चीन को सीधे सीधे कह दिया है, भूल कर भी कोशिश मत करना वरना तीसरा विश्व युद्ध हो जाएगा यहीं खड़े के खड़े। अब चीन ने ऐसा क्या कर दिया है? तो वहीं दूसरी तरफ आईएसकेपी इसने मुस्लिम देशों को दे दी है चेतावनी, कहा चीन से साठगांठ की तो फिर समझ लो। आखिर चीन के ऊपर चारों तरफ से बवाल क्यों मच रहा है, जानेंगे क्या कुछ चल रहा है जियोपॉलिटिक्स में। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। बात करेंगे कि यूक्रेन के राष्ट्रपति जेलेंस्की ने चीन को तीसरे विश्व युद्ध की धमकी क्यों दी है, पर उससे पहले जान ले आईएसकेपी, ये बेहद महत्वपूर्ण है। हमने ये चीज देखा है कि जब मामला होता है कश्मीर का तो कई ऐसे मुस्लिम देश हैं, खास तौर पर ओआईसी संगठन की बात करें तो ये कूद जाता है और ये बहुत तरह के बयान दे देता है। लेकिन जब बात होती है उइगर मुसलमानों की, China की, तो इन्हें सांप सूंघ जाता है और इनमें इतनी हिम्मत नहीं होती है कि ये कुछ भी कह सके China के खिलाफ। मुस्लिम देशों का ये दोहरा रवैया कई बार देखने को मिला है, कोई नया नहीं है। मुस्लिम देश ऐसा करते क्यों हैं? तो बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया, China के पास है रुपया और मुस्लिम देशों का बिलियन डॉलर का व्यापार चलता है। पर अब स्थिति बदल रही है। दरअसल हुआ क्या है, आईएसकेपी यानी इस्लामिक स्टेट खुरासान प्रोविंस, इसने एक किताब दुनिया भर में बांटना शुरू कर दिया है, मुस्लिम देशों को बांटना शुरू कर दिया है। ये खतरनाक आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट से जुड़ा हुआ है। इसने मुस्लिम देशों की आलोचना करनी शुरू कर दी है और ये पूछना शुरू कर दिया है कि आखिर मुस्लिम देश कैसे चीन जैसे मुल्क का साथ दे रहे हैं। आईएसकेपी चीन में उइगर मुसलमानों के मुद्दे पर भड़का हुआ है। इसके लिए वहां रह रहे मुसलमानों की भी निंदा की है कि कैसे चीन के नियम कानून को मानने के लिए तैयार हो गए हैं। अफगानिस्तान में पिछले कुछ महीनों में चीनी ठिकानों पर हुए हमलों की जिम्मेदारी भी इस संगठन ने ले रखी है। आतंकवादी संगठन Islamic State in Khorasan province ने अब उइगर मुसलमानों के मुद्दे पर आर पार की लड़ाई छेड़ने का संकेत दिया है। ये खतरनाक आतंकी संगठन इस्लामिक स्टेट का ही एक पार्ट है जो दुनिया भर में बहुत ही खूंखार माना जाता है। ऐसा पहली बार हुआ है कि इस्लामिक स्टेट से जुड़े आतंकी अब सीधे-सीधे चीन पर और उइगर मुसलमानों के मुद्दे पर किताब छापी है। इसमें इस्लामिक स्टेट ने चीन के उइगर मुसलमानों की दुर्दशा देखने के बावजूद चीन से साठगांठ करने वाले मुस्लिम देशों को जमकर लताड़ा है। 117 पन्नों की ये किताब है।
और इस किताब में आतंकी संगठन ने अफगानिस्तान में राजनीति से लेकर आर्थिक सुरक्षा संबंधी चीन के 10 मंसूबों का जिक्र किया है। इसमें ईरान पर यह कहकर हमला किया गया है कि वो पूर्वी तुर्कमेनिस्तान में दखल देने की कोशिश कर रहा है। ये संगठन मुसलमानों से भी नाराज है और इसका आरोप है कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China के सरकार के हर नियम कानून को मान रहे हैं, जिसका विरोध करना चाहिए, लेकिन विरोध नहीं कर रहे हैं। उइगर मुसलमानों का बार-बार हनन हो रहा है, यहाँ पर उनके ऊपर अत्याचार हो रहा है। इन्होंने तालिबान पर भी निशाना साधा है और ये कहा है कि तालिबान चीन के साथ मिलकर कारोबार करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हम चीन के खिलाफ हैं। आपको बता दें, हाल ही में काबुल में चीनी ठिकानों पर हमले हुए थे, होटल उड़ा दिया गया था और इसके लिए भी आईएसकेपी ने कहा था कि हमने ही ये किया है। अब इसके बाद इन्होंने सीधे-सीधे ये कह दिया है कि अगर चीन से किसी भी तरीके से साठगांठ की तो समझ लो हम छोड़ेंगे नहीं। मुस्लिम देशों को अल्टीमेटम दे दिया है आईएसकेपी खुरासान ने। यह China के लिए बिल्कुल भी सही नहीं है। China जो तालिबान और अफगानिस्तान में बहुत ज्यादा पैसा कमाने की सोच रहा था, अब उसके लिए मुश्किल ये है कि अपनी जान बचानी भारी पड़ेगी। कहते हैं ऐसा कोई खेल नहीं खेलना चाहिए जो बाद में तुम्हारे ही घर को जला दे। कुछ ऐसा ही किया है आजकल China और पाकिस्तान ने। इनके ऊपर ये आरोप लगता रहा है कि ये दुनिया के देशों में आतंकवाद फैलाने का काम करते हैं और अब समय ऐसा आ गया है कि जो इन्होंने दुनिया को बांटा है वही चीज रिटर्न में इन्हें मिल रही है। अब इनके देश के अंदर भी इस तरीके के आतंकवादी जन्म ले रहे हैं और इस तरीके के आतंकवाद को हवा मिल रहा है। अब समझ लीजिए कि पाकिस्तान के बाद अगला नंबर China का हो सकता है। खैर, China के साथ ये समस्या यहीं पर खत्म नहीं हो रही है, बल्कि अब तो China को ये भी कहा गया है कि तीसरा विश्व युद्ध हो जाएगा और ये कहने वाले कोई और नहीं बल्कि वोल्दिमीर जेलेंस्की हैं। हमने तो आपको बताया कि किस तरीके से China और अमेरिका के बीच पहले गुब्बारे गुब्बारे की लड़ाई हुई और ये गुब्बारे गुब्बारे की लड़ाई आगे बढ़ गई और जब ब्लिंकन पहुंचे China तो यहाँ उन्होंने मीटिंग की। मीटिंग से वापस लौटने के बाद ब्लिंकन का मूड बिल्कुल सही नहीं था और ब्लिंकन ने ये समझा दिया कि मीटिंग में क्या हुआ था। ये तो समझ में आ गया कि मीटिंग में पूरी क्लास लग गई थी और इस मीटिंग में China ने अपना आक्रामक रवैया दिखाते हुए खुल्लम खुल्ला कह दिया कि हम रूस को सपोर्ट करेंगे। अब तक हमने छोटे-मोटे हथियार दिए थे, कोई ऐसा हथियार नहीं दिया था जो बहुत विध्वंसक हो, लेकिन अब हम रूस को विध्वंसक हथियार देंगे, ऐसे हथियार देंगे जो यूक्रेन में भीषण तबाही लाएंगे। ब्लिंकन ने ये बात आकर बाहर मीडिया को बता दिया कि China ये कह रहा है कि वो अब लीथल वेपन्स को, खतरनाक हथियारों को देगा रूस को। यानी कि रूस की साइड में खड़ा होता हुआ China दिख रहा है। और मामला सिर्फ इतना नहीं है कि उसने ये बात कह दी है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन मॉस्को में चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के विदेश नीति प्रमुख से मुलाकात कर सकते हैं। इसका दावा खुद क्रेमलिन ने किया है। क्रेमलिन के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने कहा कि रूस की राजधानी की यात्रा पर आए हुए हैं चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी के सबसे बड़े वरिष्ठ विदेश नीति अधिकारी वांग यी और पुतिन की मुलाकात हो सकती है और दोनों बैठकर बातचीत कर सकते हैं। वांग की मॉस्को की यात्रा ऐसे समय में हो रही है जब अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन सोमवार को यूक्रेन की बिना किसी पूर्व सूचना के यात्रा कर ली और वहां राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की से मुलाकात की। वांग यी वही है जो पहले विदेश मंत्री थे। यहां वांग यी धमकी देते हैं और वहां रूस पहुंच जाते हैं। क्या मामला सचमुच बहुत गंभीर हो रहा है? लग तो कुछ वैसा ही रहा है। वैसे रूस यूक्रेन की लड़ाई का एक साल होने वाला है, एनिवर्सरी मनने वाली है। इसी बीच यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को जब ये पता चलता है कि China भी इस युद्ध में शामिल हो रहा है, तो जेलेंस्की ने सीधे-सीधे ये कह दिया कि अगर चीन रूस को समर्थन देता है तो समझ लो विश्व युद्ध हो जाएगा। जेलेंस्की ने एक जर्मन अखबार से बातचीत में कहा कि हमारे लिए ये महत्वपूर्ण है कि चीन इस युद्ध में रूसी संघ का साथ नहीं दे। मैं चाहूंगा कि चीन हमारी तरफ रहे। हालांकि उन्हें पता है कि ऐसा नहीं होगा, वो मान भी रहे हैं। उन्होंने कहा कि मैं जानता हूं ये संभव नहीं है, पर चीन को लेकर एक चेतावनी जारी कर दी और कह दिया कि अगर China शामिल होता है तो समझ लीजिए कि यहाँ विश्व युद्ध हो जाएगा। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है, comment कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।